Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे STANDARD INDUSTRIES के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो अगर कंपनी के बारे में आप लोग को जानना है तो बेसिकली कंपनी आपकी यहाँ पे एक तरह से टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज के अंदर है। 100% कॉटन टॉवल्स, बेड शीट्स और इन सारे तरह के फैब्रिक्स कंपनी बनाती है। बेसिकली अगर देखा जाए over a period of time, वैसे तो देखो काफ़ी पुरानी कंपनी है, but over a period of time company ने अपने बिजनेसेस कई बार बदले और आपको ये चीज़ हम पहले भी बता चुके हैं कि अगर कोई बिजनेस अगर कंपनी बदल रही है अपना बार-बार तो मोस्ट प्रोबेबली वहाँ पे एक डिसीजन नहीं हो पा रहा है कि किस सेक्टर में इनको काम करना है। और एक तरह से अगर देखा जाए तो कंपनी 1982 में मतलब इनकॉर्पोरेट होकर आज की डेट में अगर देखो सिर्फ 160 करोड़ की है, तो कहीं ना कहीं इनकी इन, एक, एक तरह से इनेबिलिटी यहाँ पे ये कंपनी की दर्शाता है। अब यहाँ पे आरओसी और आरओई वाइज देखा जाए तो 15% के नीचे है, जो कि एक आइडल रेशियो हम इसको मानते हैं। तो उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो कंपनी एफिशिएंट भी बहुत ज़्यादा नहीं है। इसके अलावा अगर सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे नेगेटिव के अंदर है, मार्जिन यहाँ पे काफ़ी अच्छी दिखा रहा है, बट सेल्स ग्रोथ अगर यहाँ पे देखा जाए तो वो भी हम लोग को फ्लैटिश देखने के लिए मिल रही है। अब सिर्फ मार्जिन से बहुत ज़्यादा हम लोग को पैसा आएगा नहीं, अगर कंपनी की सेल्स के अंदर एक्सपेंशन नहीं हो रहा है तो अल्टीमेटली कह सकते हो कंपनी उसी स्टेज पे है अभी भी। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक समय पे 2022 में कंपनी ने काफ़ी अच्छा यहाँ पे सेल्स पोस्ट किया था। उसके बाद कंपनी सर्किट्स के अंदर भी जाता हम लोग को नज़र आई थी, पर उसके बाद से अगर देखा जाए तब से अब तक के अंदर फिर से एक हम लोग को डिप आ चुकी है और कह सकते हो कि वही सेम नंबर्स हम लोग को देखने के लिए मिल रहे हैं जो कि यहाँ पे पहले देखने के लिए मिल रहे थे। और ऑपरेटिंग मार्जिन की भी अगर बात की जाए तो वो नेगेटिव 56% के आसपास की है। यहाँ पे पता नहीं कैसे 69 दिखा रहा है नेट मार्जिन, ऑपरेटिंग मार्जिन क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव है तो मोस्ट प्रोबेबली डाउन साइड आते आते आप लोग को नेट मार्जिन भी नेगेटिव ही मिलनी चाहिए। बट यहाँ पे जो भी हो, खैर अभी ऑपरेटिंग मार्जिन देखा जाए तो नेगेटिव है और उसके चलते यहाँ पे जो रिजल्ट आ रहा है वो भी आपका यहाँ पे नेगेटिव बैलेंस में ही शो होगा। तो एक तरह से कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी है। अच्छा एक मिनट, हाँ, यहाँ पे एक तरह से अगर देखा जाए तो फिलहाल के लिए अगर हम लोग चेक करेंगे तो मार्जिन्स यहाँ पे ऑपरेटिंग मार्जिन्स नेगेटिव है, अदर इनकम थोड़े से पॉजिटिव है, उसके चलते यहाँ पे थोड़ा बहुत आपको पॉजिटिव इनकम नेट प्रॉफिट यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। उसके अलावा अगर देखा जाए तो कंपनी एक तरह से लॉस मेकिंग कंपनी ही है। अदर इनकम्स के रिलायबिलिटी पे कंपनी बहुत लंबे समय तक प्रॉफिट नहीं कर सकती है और अदर इनकम्स को अदर इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये रिकरिंग नेचर की नहीं होती है। मतलब बार बार ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे कंपनी प्रॉफिट करे, हो सकता है कभी लॉस हो कभी प्रॉफिट हो और हर बार सेम अमाउंट में नहीं आता है। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि लगातार आपको आती जा रही है। फॉर इंस्टेंस आप बिजनेस करते हो कार का, आपके यहाँ पे एक फर्नीचर पड़ा, आपने उसको उठा के बेच दिया, उससे थोड़ी बहुत आपकी कह सकते हो कि कैश दोबारा अंदर आ गया, तो उसके चलते यहाँ पे अदर इनकम्स में आ जाता है। तो ये सारी चीज़ें अदर इनकम्स के अंदर आती है, बट उससे कोई बहुत ज़्यादा फायदा नहीं है। अल्टीमेटली अगर देखा जाए तो एक तरह से लॉस मेकिंग इनका यहाँ पे ऑपरेशन है और लॉस मेकिंग ऑपरेशन होता है तो सिंपल चीज़ है कि अगर यहाँ पे कंपनी पैसा नहीं कमा पा रही है तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में अपने शेयर होल्डर्स को भी पैसा कमा के नहीं दे पाएगी। बहुत ही बेसिक फंडा है।
यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग 20% पे है, एफ आई की होल्डिंग यहाँ पे 38 है, बट फिर से आपको याद दिला दिया जाए कि एफ आई सिर्फ एक एन आर आई की होल्डिंग है यहाँ पे, जिसके एक तरह से कह सकते हो कि किसी के थ्रू यहाँ पे इन्वेस्ट किया गया, वो सिर्फ एक आदमी है, एक पर्सन है, कोई एंटिटी नहीं है सच। डी आई की होल्डिंग देखी जाए तो वो 4% के आसपास की है और कंपनी बहुत छोटी है तो 30% कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं होता है यहाँ पे। पब्लिक की होल्डिंग देखोगे तो 74 से कम होकर 36 पे आते हैं आपको नजर आ जाएगी। चार्ट पे अगर देखा जाए तो चार्ट पे टॉप पे काफ़ी वॉलेटिलिटी बनते नजर आई है। अगर यहाँ पे अगर देखा जाए पिछले बार, क्योंकि हम लोग जब डिस्कस कर रहे थे कि इस जगह पे भी ब्रेकआउट मिल रहा है लेकिन बाय करने से कोई फायदा नहीं है, तो बेसिकली तब के अंदर भी आपने बाय किया होता तो अभी तक के अंदर भी देखो तो फ्लैट ही रिजल्ट आपको मिलता है यहाँ पे। तो मतलब एक साल डेढ़ साल बीत गए यहाँ पे कंपनी रिजल्ट नहीं दे पा रही। तो बेसिकली अगर यहाँ पे अगर देखा जाए तो भले ही यहाँ पे सर्किट्स के अंदर मोमेंटम आपको एक बार ही मिल गया, लेकिन बार बार वो चीज़ नहीं मिलती है और रिस्क यहाँ पे ये रहता है कि डाउन सर्किट पे भी जा सकता है, मतलब डाउन साइड पे भी सर्किट्स लग सकते हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पे अगर नेगेटिव हम लोग चार्ट्स के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे वॉल्यूम्स रेड वाली बहुत ज़्यादा आ रही है, मतलब सेलिंग के अंदर यहाँ पे बड़े अमाउंट्स में बेचा जा रहा है। तो अभी के लिए हम कहेंगे कि कंपनी से दूर रहना ज़्यादा बेटर रहेगा। भले ही यहाँ पे अगर देखा जाए तो 26 के आसपास एक अच्छा रेजिस्टेंस है और इसको ब्रेक करे तो फिर कंपनी और ऊपर भी जा सकता है। इनफैक्ट 27.65 वाले लेवल्स के ऊपर कंपनी ऊपर जा सकती है चार्ट के अकॉर्डिंग। बट चार्ट के अंदर यहाँ पे वॉल्यूम भी आपको देखना ज़रूरी होता है, पर यूजुअली जब सेलिंग की वॉल्यूम आ रही होती है तो ब्रेकआउट मिलना मोस्ट प्रोबेबली मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए अभी के लिए हम कहेंगे कि इसको अवॉइड करना ज़्यादा प्रेफर करना चाहिए। पहले से पोजीशन बना के रखे हो तब भी हम कहेंगे कि प्रॉफिट बुक करके दूसरे स्टॉक्स में आप लोग लगा सकते हो। अभी टॉप से भी अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा नहीं गिरा है, अपॉर्चुनिटी है अभी भी यहाँ पे, निकलना चाहो तो निकल सकते हो। बट यहाँ पे डेफिनेटली आप लोग अपनी रिसर्च ज़रूर करिएगा। इसी के साथ फिलहाल अभी चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और साथ ही साथ बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन भी ज़रूर दबाना। इसी के साथ मिलेंगे अगले वीडियो में। Okay bye.